Digital India नाम बड़ा बढ़िया लगता है, सुन के कानों को बड़ा अच्छा सा लगता है। Digital India एक नया सा शब्द लोगों के लिए, और इसके लिए भाजपा सरकार, वर्तमान मोदी सरकार, इसका बजट है साढ़े चार लाख करोड़। साढ़े चार लाख करोड़ के बजट से digital india प्रोजेक्ट को यह सरकार पूरा करना चाहती है। लेकिन इसमें कुछ चीजें हैं जिनको हमें ध्यान में रखना चाहिए कि इन साढ़े चार लाख करोड़ रुपए को जो सरकार लगा रही है, कितने लोगों को रोजगार मिलेगा? क्या सरकार साढ़े चार लाख लोगों को भी रोजगार दे पाएगी? अगर इनसे रोजगार नहीं मिल पा रहा तो ये digital india हमारे लिए किस काम का है? देश के लिए किस काम का है? देश की कौन सी तरक्की हो रही है उससे digital india से? और ये जो digital india है, अगर इसमें इतना पैसा लगाया जा रहा है, इस पैसे में से एक हिस्सा भी, अगर इसका मैं कहूं कि अगर चौथाई हिस्सा भी देश के किसानों और मजदूरों और गरीबों के हालात के लिए अगर लगा दिया जाता तो वो शायद कहीं ज्यादा बेहतर होता। जो बेरोजगार नौजवान देश में घूम रहे हैं करोड़ों की संख्या में, उनके रोजगार की अगर व्यवस्था की जाती तो शायद कहीं ज्यादा बढ़िया होता। और digital india के लिए आपको Internet की सुविधा चाहिए। आपके जो साढ़े छह लाख के लगभग देश में गांव हैं, उन साढ़े छह लाख गांव में से पांच, साढ़े पांच लाख गांव में बैंक की सुविधा नहीं है, नेट की सुविधा नहीं है, और Internet की जो आपकी यहां हालत है वो छह से सात एमबीपीएस की है स्पीड आपकी, जबकि जो विकसित देश हैं और जो डिजिटली जो बहुत आगे हैं देश, जिसमें नीदरलैंड इत्यादि हैं, उनमें बयालीस से लेकर चवालीस एमबीपीएस की स्पीड है फोर जी पर। आपके यहां फोर जी लागू हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी छह से सात एमबीपीएस की आपकी यहां स्पीड है। कैसे digital india करेंगे? और digital india के बाद में जिस तरह का साइबर क्राइम बढ़ेगा, उसको रोकने के लिए आपके पास पूरा मैकेनिज्म नहीं है, कोर्ट्स नहीं है आपके पास। जो कोर्ट बनाई गई थी उस कोर्ट में आज तक की, आज तक आपका जज भी नहीं है। तो किस तरह से आप digital india को बनाएंगे? और digital india बनाने से पहले जो देश के शहर हैं जिनमें गंदगी का अंबार है, जो अंधेरे में डूबे हुए गांव हैं, जो बेरोजगारी में डूबे हुए नौजवान हैं, पहले उनकी तरफ सोचें। अगर उनको रोजगार मिल जाए तो मैं समझता हूं देश digital अपने आप ही हो जाएगा। अगर उन लोगों को रोजी रोटी मिल जाए तो अपने आप ही digital बना लेंगे, सरकार को करने की जरूरत नहीं है। लेकिन सरकार जो भी काम करती है उसके पीछे केवल और केवल जो बड़े उद्योगपति हैं उनको लाभ पहुंचाने की सरकार की नीयत है। जैसे अडानी है, जैसे अंबानी है, ये सारे के सारे digital india बनेगा तो Internet की फैसिलिटी या मोबाइल की फैसिलिटी, ये सारे अडानी अंबानी जैसे ही लोग तो उसमें काम करेंगे, तो जितना भी रोजगार होगा उन्हीं को तो जाएगा, किसी और को तो जाएगा नहीं। जितना भी पैसा होगा उनके खाते में जाएगा, किसी और के खाते में तो जाएगा नहीं।
तो digital india से अगर हमें रोजगार नहीं मिलता, digital india से अगर देश की हालत नहीं सुधरती, हमारी जो महिलाएं हैं उनको सुरक्षा नहीं मिलती, तो ऐसे digital india का हम लोग करेंगे क्या? मेरा बहुत स्पष्ट शब्दों में कहना है और मैं जनता के सामने यह सवाल रखता हूं कि क्या हमें digital india चाहिए या हमें रोजगार देने वाला india चाहिए, महिलाओं की सुरक्षा वाला india चाहिए, हमें किसान को खुशहाल देखने वाला india चाहिए, हमें गंदगी से मुक्त शहर और गांव वाला india चाहिए, हमें अंधेरे से मुक्त गांव, शहर और घर ऐसा india चाहिए। हमें ऐसा india चाहिए। digital जब होगा होता रहेगा, अभी हमें शायद उसकी जरूरत नहीं है। हमें रोजगार की, सुरक्षा की और शिक्षा की जरूरत है। तो मैं आपसे भी पूछना चाहता हूं, अगर आपको digital india चाहिए तो निश्चित रूप से भाजपा के साथ हूं, और अगर आपको digital india नहीं, रोजगार चाहिए, शिक्षा चाहिए, तो आपको आने वाले 2019 के चुनाव में इसका सबक भारतीय जनता पार्टी की सरकार को सिखाना पड़ेगा। क्यों साथियों, चाहिए digital india?